हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे इस YouTube चैनल पे। मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा yoyo app में लैंग्वेज को किस तरीके से और कैसे चेंज कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको yoyo app में भाषा को यानी कि लैंग्वेज को चेंज करना नहीं आता है तो आप फ्रेंड्स इस वीडियो में सीखेंगे किस तरीके से yoyo app में लैंग्वेज और भाषा को चेंज किया जाता है। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप इस वीडियो को पहली बार देख रहे हो तो प्लीज़ इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए। एंड फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो फ्रेंड्स, चलते हैं आज की इस वीडियो को आगे की ओर ले जाते हुए। सबसे पहले हम यहाँ पे yoyo app को ओपन कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारा yoyo app ओपन हो चुका है। आपको सबसे नीचे में मी का ऑप्शन दिख रहा होगा, सिंपली आपको इस मी वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। आप जैसे ही इस मी वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपको सबसे ऊपर में एक सेटिंग का ऑप्शन दिख जाएगा। जैसे कि मैं यहाँ पे आपको एरो लगा के बता पा रहा हूँ, सिंपली आपको इस सेटिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। फ्रेंड्स, आप जैसे ही सेटिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपको यहाँ पे इंग्लिश मोड का ऑप्शन दिख रहा होगा। जैसे कि अभी yoyo app का जो अभी लैंग्वेज है, यानी कि जो मैंने इस ऐप में लैंग्वेज सेटिंग करके रखा है वो इंग्लिश सेटिंग करके रखा है, ठीक है। अगर आप इसे हिंदी में करना चाहते हो तो आपको यहाँ पे इनेबल का ऑप्शन है ना, यानी कि यहाँ पे आपको सिंपली टिक कर देना। आप जैसे ही इसमें टिक करेंगे तो ये ऐप जो है फिर से लोडिंग लेगा और इस वक्त जो आपका लैंग्वेज आएगा वो हिंदी में आएगा। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे आप यहाँ पे जो भी देखेंगे वो सारी चीज़ यहाँ पे आपको हिंदी में नज़र आएगा। इसी तरीके से अगर आप यहाँ पे इंग्लिश में करना चाहते हो तो आपको सिंपली इस छोटी सी बॉक्स में क्लिक कर लेना है, ठीक है, और इसको इनेबल कर देना है। तो अभी जो लैंग्वेज आएगा वो यहाँ पे इंग्लिश आएगा, ठीक है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो। तो फ्रेंड्स, इसी तरीके से आप yoyo app में लैंग्वेज को चेंज कर सकते हो। तो आशा करूँगा आपको ये छोटी सी वीडियो काफ़ी आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। फ्रेंड्स, अगर ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी तो प्लीज़ इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए। एंड फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी का थैंक यू वेरी मच.